हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों की कैसे आप अपने LG W41 Android वाइल फोन में आप जो नोटिफिकेशन साउंड सैटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये नोटिफिकेशन साउंड सैटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ही सैटि के इस पेज में आपको है नीचे आना यहां पर आपको अप्षन मिल जागा है इस तरह इसके बाद आपको इसे तपन बटन प्रेस करना है तो आप देख सकते है default notification sound setting के नीचे जो है known लिखा हुआ रहा है यानि कि आपकी इस तरीके से ये setting disable हो जाती है ठीक है अब ये notification sound setting disable होने के बाद ये setting कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ आपके mobile phone पे अगर कोई भी notification receive होगा कोई भी notification आपके mobile phone पे आएगा तो आपका mobile phone जो है ना इन में से किसी की भी notification की sound create नहीं करेगा ये जो जितनी भी दे रखे ठीक है ये setting disable करने के बाद इस तरीके से काम करती है आपके mobile phone में यानि कि आपके WLG W41 Android mobile phone में ठीक है अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि कैसे आप इस notification sound setting को अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते है ठीक है इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको जो आपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page open कर लीजिए setting page में आपको सबसे उपर ये search setting का option मिलेगा search setting पे select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है notification sound ठीक है जो setting का name है वो यहाँ पर आपको type कर देना है इस तरीके से तो आपको नीचे यह option शो जाएगा notification sound का इसे आपको जो आप करना है ठीक है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly इस setting page में लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंदनेगा आपके mobile phone में